नमस्कार, मैं हूं dr sripati tripathi. सर्वपितृ अमावस्या कब है? अब की बार बना है बेहद ही दुर्लभ योग और संजोग। सर्वपितृ अमावस्या को हिंदू धर्म में बहुत ही खास माना जाता है। इस बार सर्वपितृ अमावस्या पर बहुत ही शुभाशुभ संजोग बन रहे हैं। इस दिन सभी पितर वापस स्वर्ग लोक के लिए चले जाते हैं, इसलिए इस दिन के श्राद्ध का अधिक महत्व होता है। आइए जानते हैं कब है सर्वपितृ अमावस्या। श्राद्ध पक्ष में सर्वपितृ अमावस्या को काफी महत्वपूर्ण माना जाता है। इस बार सर्वपितृ अमावस्या पर बहुत ही बेहद सुंदर संजोग बन रहा है। इस बार अमावस्या के दिन शनिवार होने के चलते इसे शनिश्चरी अमावस्या भी कहा जाएगा। इसके अलावा इस दिन साल का दूसरा सूर्य ग्रहण भी लगने जा रहा है। सर्वपितृ अमावस्या अश्विन मास में पड़ने से इसका महत्व और अधिक बढ़ जाता है। आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से कि सर्वपितृ अमावस्या कब है और इसका महत्व क्या है। इस बार सर्वपितृ अमावस्या शनिवार 14 अक्टूबर को है। अमावस्या तिथि प्रारंभ हो रही है 13 अक्टूबर को नौ बजकर उनतीस मिनट से और अमावस्या तिथि समाप्त जो हो रही है वह शनिवार को रात्रि के समय ग्यारह बजकर चौवन मिनट पर तक यह रहेगी। शास्त्रों के अनुसार सर्वपितृ अमावस्या का दिन बेहद ही खास माना जाता है। सर्वपितृ अमावस्या तिथि को ही श्राद्ध पक्ष या पितृपक्ष का समापन होता है। भारत में कुछ जगहों पर सर्वपितृ अमावस्या को पितृ अमावस्या, महालया अमावस्या और पितृमोक्ष अमावस्या जैसे नामों से जाना जाता है। इस दिन जिन भी पितरों का श्राद्ध आप भूल गए हैं उन सभी के नाम से श्राद्ध और तर्पण किया जाता है। इस अमावस्या को पितरों को याद करने करने के मोक्ष के लिए उनके दान पुण्य करने और उनकी शांति की प्रार्थना करने के लिए सबसे सर्वोत्तम यह दिन माना जाता है। ऐसे करें अपने पितरों को आप प्रसन्न। अमावस्या के दिन विदा लेते समय अमावस्या के दिन सुबह जो है जल्दी उठकर स्नान आदि के बाद सफेद वस्त्र पहन पहने। इस दिन पितर विदा लेते हैं। इसके बाद पितरों को याद करते हुए सूर्य को अर्घ दें और उनका श्राद्ध करें। अमावस्या के दिन खीर पूड़ी और सब्जी बनाएं। इसके बाद अपने पितरों को याद करते हुए उनसे प्रार्थना करें कि वह आकर भोजन ग्रहण करें। साथ ही ब्राह्मण को भी भोजन कराएं और उन्हें दान दक्षिणा आदि देकर उनका आशीर्वाद लें। ब्राह्मणों को भोजन कराने के बाद घर के सभी लोगों को एक साथ भोजन जरूर कराना चाहिए। भोजन कराने के बाद पितरों की आत्मा की शांति के लिए प्रार्थना करें। सर्वपितृ अमावस्या पर कौवे, गाय और कुत्ते को भोजन जरूर कराएं। साथ ही इस दिन पीपल के पेड़ का पूजन निश्चित रूप से करें। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। नमस्कार।